नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत सौगत हैं हमारे YouTube चैनल में दर्श को इस कारिकरम के माध्यम से आप ये जान पाते हैं कि किस तरीके से यदि आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं किसी को वश में करना चाहते हैं या फिर अपने कार्यों में आ रही बाधाओं से मुक्ति पाना चाहते हैं तो कौन से वो उपाए हैं जो आपके लिए कारगर साबित होंगे कौन से वो उपाए हैं जिनको आप करके अपनी समस्याओं से निजात पा सकते हैं ये आपको इस कारित्रम के माधियम से बताया जाता है तो आज फिर से एक बार आपके सामने उपस्थित हूँ एक वशी करण का प्रचंड, सरल, सटीक और शक्तिशाली उपाय लेकर जिसको आप अपने घर बैठे कर सकते हैं और किसी भी समय कर सकते हैं इसके लिए आपको बहुत ही कम सामग्रियों का इस्तमाल करना होगा जो आपके घर में आसानी से आपको उपलब्थ हो जाएगी आपको कहीं बाजार में जाने की भी अवश्वक्ता नहीं पड़ेगी तो चलिया आपको बताती हूँ कि वो कौन सा उपाय है जिसको करके आपकी जिंदगी बदल जाएगी जिस व्यक्ति को भी आप चाहें वश्वे कर पाएंगे और जिस व्यक्ति को आप वस्वे करना चाहते हैं इस उपाय को जरूर करें और उनका नाम लेकर इस उपाय को सच्चे मन पूरी श्रधा के साथ करें वह व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा आपकी पात मानने लगेगा और यदी वह किसी और के चकर में है तो उसके चंगल से मुक्त होकर आपके पास वापिस आ जाएगा तो चलिए इस उपाय को आप बताने के लिए मैं बिलकुल तयार हूँ और आप भी तयार हो जाएं इस उपाय को लिखने के लिए और करने के लिए जिसके नाम मातर से आप इस उपाय को कर सकते हैं वह व्यक्ति आपके मन में होना चाहिए क्योंकि यदी वह व्यक्ति आपके मन में होगा तो मात्र नाम लेने से ही आप इस उपाय में सफलता हासिल कर लेंगी इस उपाय को करने के लिए जिन सामग्रियों का इस्तमाल आपको करना होगा वह सामग्रिया हैं जो कि आपको घर में आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी आपको लेना होगा एक कागस का होने चाहिए यह चावल कहीं से खंडित टूटे हुए नहीं होने चाहिए उसके बाद आपको लेना होगा एक दिया इस दिये में तेल भरा हुआ होना चाहिए तेल का दिया आपको जलाना होगा सरसो के तेल का अब बताती हूं आपको किस उपाय को आपको करना कैसे होगा चावल रखने के बाद इस पर रखें थोड़ा सा सिंदूर और सिंदूर इसके उपर रखने के बाद आप बना लें इसकी एक छोटी से पुडिया बिल्कुल इस तरीके से इस तरीके से आप एक पुडिया तयार कर लें इस तरीके से इस पुडिया को बनाने के बाद आप सरसो के तेल का दीपक जलाएं और सरसो के तेल के तीपक को जलाने के बाद आपको ये जो पुडिया है ये साथ बार इस तीपक के उपर से घुमानी है लेकिन इस चीज का ध्यान रखें कि जब आप इस फुरिया को इसके उपर से घुमाएंगे उस समय आपके मन में आपके दिमाग में उस व्यक्ति का नाम होना चाहिए साथ बार आप इसको दीपक पर घुमाएंगे, दीपक जला हुआ होना चाहिए और घुमाते समे साथ बार आप करेंगे हमारी गुरु माता द्वारा बताए हुए वशी करण के सिद्ध मंत्र का जाब मंत्र है ओम भाम भ्रम भरो वाश्य नमा एक बार और बताना चाहूंगी ओम भाम भ्रम भरो वाश्य नमा आप इस मंत्र का जाब साथ बार करें एक बार पुडिया घुमाएं मंत्र पड़ें दूसरी बार पुडिया घुमाएं मंत्र पड़ें ऐसा लगातार साथ बार करें और ऐसा करते समय उस व्यक्ति का नाम अपने मन में रखें जिसको आप पाना चाहते हैं जिसको आप वश में करना चाहते हैं उसके बाद इस पुडिया को एक चीज़ का ध्यान रखेगा जब आप मंत्र पढ़ेंगे न और उस व्यक्ति के से आप जिसको चाहते हैं उसके लिए इश्वर से प्रात्ना करेंगे तो ये पुडिया आपके हाथ में ही होनी चाहिए उसके बाद आप इसको पुडिया को ले जाएगा और आपकी हर बात मानने लगेगा यदि आप इन चीजों का समाधान करना चाहते हैं किसी को वश में करना चाहते हैं या फिर हमारे गुरु जी के द्वारा मांग दर्शन प्राप्त करना चाहते हैं या फिर आपको उपाए नहीं समझाया उपाए की विदी नहीं समझ आई है उसको जानना चाहते हैं तो जो नंबर आपकी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं आप इन पर कॉल कर सकते हैं हमारे गुरुजी से माग दर्शन प्राप्त कर सकते हैं और हमारी गुरु माता के मात्यम से भी अपने जीवन को असान बना सकते हैं वाटसअप के माध्यम से भी आप जुड़ सकते हैं फिलाल मुझे दीजिया आग्या जय माता दी